नमस्कार आप देख रहे हैं हुंकार 24-7 और मैं हूँ आपके साथ सीमा बेर आज उडिशा के चांदी पूरेंज में रक्षा विभाग एवं अनुसंधान संगतिन ने रम्भोस सुपर स्वानिक कूस मिसाईल का सफर जमीन परेशन किया इस मिसाईल की मारक शम्ता अचूख है और इसे थल, बायू और जल से भी दागा जा सकता है चीन और पाकिस्तान के पास अभी तक ऐसी मिसाईल नहीं है जिसे जमीन, हवा और पानी के अंदर से भी दागा जा सकता है भारत और रूस इस मिसाई की मारत दूरी बढ़ाकर इसे हाइपरसोनिक गति पर उड़ाने पर काम करें आने वाले दिनों में दोनों देश मिसाई की रेंज को 290 किलोमेटर से बढ़ाकर 600 किलोमेटर करने के उपर भी काम करेंगे जिससे पाकिस्तान ही नहीं बल्कि कोई भी टागे पल भर में तबाह हो जाएगा ब्रम्होस मिसाई को दिन हो या रात या चाहे कोई भी मौसन हो इसे पंडुबी, पानी की जहाज, लडाकू विमान और जमीन से भी दागा जा सकता है ब्रम्होस मिसाई का नाम भारत की ब्रह्मापुत्र नदी, और रूथ की मस्कवा नदी की नाम पर रखा गया है रेमजेय टिंचन की मदद से मिसाई की गटी को 3 गुणा तक बढ़ाई जा सकती है जैसे कि अगर मिसाइल की गती 100 किलोमेटर है तो उसे 320 किलोमेटर तक कर सकते हैं इस मिसाइल की गती ध्वनी की गती से 3 गुना अधिक है और यह 2.8 मैट की गती से लक्ष पर प्रहार करती है जिससे दुश्मन को संभलने का मौका तक नहीं नहीं जाए रम्होस के एयर लॉंच वर्जिन का परिक्षन लगाता चल रहा है सुखोई लडाकू विमान से इसके बहुत से सफल प्रयास ट्राइब हो चुके है रमीनी हकीतर जानने के लिए बने रहिए हुंकार 24-7 के साथ धन्यवाद